नमस्कार, मेरे चैनल पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको इस तरह का center table mat बनाना बताऊंगी। crochet table mat है ये। देखिए, इसको मैंने इस साइड से शुरू किया है, बढ़ाते हुए इसको ये आगे बनाते हुए इसमें इस तरह से ये कंप्लीट किया है। इसमें चारों तरफ ये किंगरी हुई हुई है इस तरह से। देखिए, ये ऐसे दिखाई दे रहा है। और ये इसे आप अपनी इच्छा से जितना चाहें उतना बड़ा बना सकते हैं। ये देखिए, इधर से इस तरह है और इस साइड से ये ऐसे दिखाई दे रहा है। देखिए, इसमें जो क्रोशेट हुक है वो मैंने फोर एम एम की यूज़ की है। जो ऊन है वो वर्धमान है, लाइट ब्राउन कलर की ऊन है, जो बिस्कुटी कलर होता है वो, वो वाला कलर है ये। और ये देखिए, ये इस तरह से दिखाई दे रहा है, ये ऐसे। तो आइए जी इसे बनाना शुरू करते हैं। आइए इसे बनाना शुरू करते हैं। क्रोशेट हुक मैंने फोर एम एम की ली है इस तरह से, और ऊन मेरी ये वाली है, वर्धमान की ऊन है ये। तो आइए इसे शुरू करते हैं। इसके लिए हम इसमें इस तरह से क्रॉस लेंगे यहाँ से ऐसे, और इसमें अब हमने छः डबल क्रोशेट लेने हैं। एक, दो हो गए हमारे इस तरह, दो, तीन, चार, पाँच और छः। छः हमने ये चेन ले ली। यहाँ से जो पहली चेन थी इसमें से हमने स्लिप स्टिच करना है, इसको इस तरह कर लेंगे और ये यहाँ से इस तरह से इसमें स्लिप स्टिच हो गया हमारा। अब ये देखिए, यहाँ से हमने इसको एक चेन ले लेनी है इस तरह से। अब एक, दो और तीन, तीन चेन ले ली हमने। बल लेंगे, बल लेके अब हमने इसमें तीन चेन को as a double crochet count करेंगे। इससे आगे हमने दो डबल क्रोशेट बनाने हैं, दो, एक और एक, ये दो। अब ये तीन चेन प्लस दो डबल क्रोशेट, तीन हो गए हमारे पास ये टोटल इस तरह से। अब हमने इसमें एक इस तरह चेन बना लेनी है, बल लेना है, फिर से हम इसमें तीन डबल क्रोशेट बनाएंगे, एक, दो और तीन। ठीक है जी, ये देखिए, ये इस तरह से हो गए तीन डबल क्रोशेट, एक चेन, तीन डबल क्रोशेट। अब हमने यहाँ से फिर से इसमें एक, दो, तीन, तीन चेन ली, घूम गए हम यहाँ से। अब हमने बल लेना है, बल लेके हम इसमें यहाँ आगे देखिए ये तीन चेन और इसके आगे हमने ये दो डबल क्रोशेट इस तरह से बना लेने हैं, एक और ये बल लेके दूसरा।
ये देखिए, ये डबल क्रोशेट हो गया हमारा। अब जो ये हमने एक चेन ली थी यहाँ पे, ये देखिए ये यहाँ पे जाली बनी हुई है, इसमें हमने बल लेना है और तीन डबल क्रोशेट करने हैं। एक, दो, तीन, तीन डबल क्रोशेट, एक चेन, ठीक है जी। इसी में से आगे फिर से तीन डबल क्रोशेट, एक, दो और तीन, इस तरह से, ठीक है जी। ये देखिए ये हमारे पास ऐसे दिखाई देगा। अब हमने हमारे जो ये इधर के तीन डबल क्रोशेट हैं, ये वाले, ये तीन चेन और दो डबल क्रोशेट, इनमें से भी हमने इसी तरह से तीन डबल क्रोशेट बना लेने हैं। एक, ये दो और ये इधर ये लास्ट यहाँ से ऊपर फर्स्ट चेन में से लेते हुए हमने यहाँ पे डबल क्रोशेट बना लेना है, ये इस तरह से। देखिए जी ये ऐसे दिखाई देगा, घूम जाएंगे। अब हमने फिर से एक, दो, तीन, तीन चेन ली, बल लिया, यहाँ से फिर से हमने ये डबल क्रोशेट करने हैं। इस जो ये हमने एक चेन ली थी यहाँ आने तक लगातार डबल क्रोशेट करेंगे तो ये तीन, चार, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये आगे हमारा छठा, ठीक है जी। अब ये हम वहाँ पहुँच गए हैं सेंटर में जहाँ पे हमारा ये जाली है, ठीक है जी। अब हमने बल लेना है और ये जो जाली है हमारी इसमें से फिर से हमने तीन डबल क्रोशेट, एक चेन और तीन डबल क्रोशेट लेने हैं, दो और तीन, तीन डबल क्रोशेट, एक चेन और इसी चेन स्पेस में से जो ये हमारी जाली है इसमें से अगले तीन डबल क्रोशेट लेंगे, एक, दो और तीन। ये देखिए इस तरह से। अब हमने बल लेना है और ये सारे डबल क्रोशेट कंप्लीट करेंगे। इनके ऊपर फिर से ऐसे ही डबल क्रोशेट बनाएंगे। ये यहाँ से इस तरह।
ये देखिए ऐसे ये इस तरह से दिखाई देगा, घूम जाएंगे। फिर से हमने तीन चेन लेनी है, एक दो तीन, वही रिपीट चलेंगे या जैसे नीचे से किया। ये सारे डबल क्रोशेट के ऊपर डबल क्रोशेट बनाएंगे और यहाँ पे आके फिर से वैसे ही इस होल में से ये जो है हमारी जाली बनी हुई है, इसमें से जहाँ एक चेन है यहाँ से हमने तीन डबल क्रोशेट, एक चेन और तीन डबल क्रोशेट इधर से रिपीट ऐसे ही इस तरह से हम बड़ा बनाएंगे। इसकी हमने बारह रो कंप्लीट करनी है। जैसे मेरे पास ये एक दो तीन तीन हो गई हैं, आगे इसकी और रो कंप्लीट करके मैं आपको इसको फिर दिखाती हूँ। ये देखिए मैंने आपको यहाँ से बनाना शुरू बनाना बताया था। इसमें हम बीच में जो एक चेन छोड़ रहे थे उसमें से हम दोनों तरफ तीन तीन डबल क्रोशेट बढ़ा रहे थे। इस तरह बढ़ाते हुए ये हमारा इतना बड़ा हो गया। और इसकी जो हमने रो है वो हमने यहाँ से शुरुआत की थी, तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, बारह रो कंप्लीट की हैं। अब देखिए मैं यहाँ पे हूँ, इसके यहाँ से हमने इसके इधर से यहाँ से हम इसमें तीन चेन लेंगे। बारह रो कंप्लीट करने के बाद हमने घूमना है। अब हमने यहाँ से इसमें तीन चेन लेनी है, एक दो तीन, तीन चेन ली और एक ये तीन chain as a double crochet और एक चेन जो है वो स्पेस के लिए यूज़ करनी है। तो ये हमारी चार चेन हो गई और इसी में से जो ये हमारी चेन है यहाँ से हमने फिर से इसमें डबल क्रोशेट करना है इस तरह से। अब हम इसमें चार चेन लेंगे, एक दो तीन चार, चार चेन ली, भर लिया और यहाँ से देखें हमने यहाँ से एक दो तीन चार पाँच छः, छः डबल क्रोशेट छोड़ने और सातवां जो हमारा ये डबल क्रोशेट है यहाँ से हमने इसमें डबल क्रोशेट बनाना है। इसमें एक डबल क्रोशेट, एक चेन और फिर एक डबल क्रोशेट इस तरह से। अब फिर से हमने देखिए ये ऐसे दिखाई देगा। हमने फिर से इसमें चेन बनानी है, एक दो तीन चार, चार चेन बनाई, भर लिया। अब यहाँ से फिर से हमने एक दो तीन चार पाँच छः और ये सात, यहाँ से हमने इसमें एक डबल क्रोशेट, एक चेन और एक डबल क्रोशेट बनाना है ये इस तरह से। ये देखिए ये हमारा ऐसे दिखाई देगा। अब आगे फिर से चलते हैं, एक दो तीन चार, चेन ली, यहाँ से काउंट करेंगे एक दो तीन चार पाँच छः सात, ये जो सातवां है हमारा डबल क्रोशेट का स्पेस, यहाँ से हमने एक डबल क्रोशेट, एक चेन और एक डबल क्रोशेट इस तरह से किया। धागा खोलते हैं थोड़ा, अब आगे देखेंगे एक, दो, तीन, चार, चार चेन, यहाँ से एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, सातवें में से हमने इस तरह से डबल क्रोशेट, एक चेन और फिर एक डबल क्रोशेट, फिर से एक, दो, तीन, चार, चार चेन बल लिया। यहाँ से देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, ये जो है हमारा, ये देखिए एक चेन है इसके साथ वाला, यहाँ से हमारा ये एक डबल क्रोशेट हो गया। देखिए यहाँ तक तो हमने ये किए थे दो डबल क्रोशेट, चार चेन, दो डबल क्रोशेट, चार चेन। यहाँ पे आके हमने सिर्फ अकेला डबल क्रोशेट करना है। अब देखिए यहाँ से इसको घुमाना है हमने इस तरह से। तो ये घुमाने के लिए जो चेन स्पेस है हमारा, इसमें हमने ये देखिए यहाँ से सातवें में ये डबल क्रोशेट कर लिया, यहाँ से बल लेके और यहाँ से हमने उसी तरह से शुरू करना है, एक, दो, इसी चेन स्पेस में से देखिए दो और तीन, तीन डबल क्रोशेट, एक चेन और फिर से इसी में से तीन डबल क्रोशेट, एक, दो और तीन, तीन डबल क्रोशेट हो गए। अब देखिए यहाँ पे ये एक डबल क्रोशेट था हमारा, यहाँ पे भी हमने ये इसको एक डबल क्रोशेट कर लेना है ये वाला, क्योंकि फिर हमारा इधर इसी तरह से सिमेट्री में आ जाएंगे ये सात डबल क्रोशेट, सात डबल क्रोशेट जो स्पेस छोड़ा है हमने सात डबल क्रोशेट का, यहाँ से हमने एक कर लिया। अब हम चेन बनाएंगे, चार चेन, एक, दो, तीन, चार, चार चेन बल लिया। यहाँ से देखिए ये काउंट करेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, ये सातवां जो डबल क्रोशेट है स्पेस है, इसमें से हमने एक डबल क्रोशेट, एक चेन, एक डबल क्रोशेट, ये देखिए बस जी इसको यहाँ तक रिपीट करते हुए मैं यहाँ आती हूँ, फिर आगे दिखाती हूँ। ये देखिए ये मैंने कंप्लीट कर लिया, यहाँ पे आ गई हूँ मैं। यहाँ पे हमने फिर से एक, दो, तीन, चार, चार चेन बल लिया और यहाँ से देखें एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, सातवीं जो ये हमारी तीन चेन थी इनमें से जो तीसरी चेन है उसमें से हमने इस तरह से लेना है। देखिए एक डबल क्रोशेट, एक चेन और फिर इसी चेन स्पेस में से एक डबल क्रोशेट। ये देखिए ये इस तरह से दिखाई देगा हमारा यहाँ से और ये इधर से इस तरह। ये हमारी रो कंप्लीट हो गई। अब हम आगे हैं इसमें। अब यहाँ से हम घूम गए तो यहाँ से हमने एक चेन ले ली इस तरह से सिंपल और बल लिया और इसमें से हमने दो डबल क्रोशेट, एक चेन और फिर दो डबल क्रोशेट, एक, दो, इस तरह से। ये देखिए, दो डबल क्रोशेट, एक चेन, दो डबल क्रोशेट, ये बनाया। और यहाँ से हमने सिंपल इसको नीचे से लेते हुए ऐसे सिंगल क्रोशेट कर देना है। फिर से हम बल लेंगे, बीच में कोई चेन नहीं लेनी हमने। यहाँ से हमने बल लिया और ये एक, दो, दो डबल क्रोशेट, एक चेन और दो डबल क्रोशेट, एक और दूसरा, दो डबल क्रोशेट हो गए। अब हमने इसको जोड़ना है, यहाँ से हम सिंपल एक चेन इस तरह से सिंगल क्रोशेट करेंगे, ये जुड़ गया हमारा। ये देखिए, ये इस तरह से दिखाई दे रहा है। अब हमने बल लेना है, इसमें फिर से चार डबल क्रोशेट ऐसे ही करेंगे, दो डबल क्रोशेट एक चेन, इसको सिंगल क्रोशेट से जोड़ेंगे, इसे भी ऐसे ही करेंगे, यहाँ से भी ऐसे ही करेंगे। और यहाँ पे आके मैं आपको दोबारा दिखाती हूँ। ये देखिए, ये यहाँ पे मैं इस तरह से आ गई हूँ बनाते हुए। तो यहाँ पे मैंने दो डबल क्रोशेट एक चेन, चेन लेना भूल गई मैं यहाँ, तो बना लेते हैं चेन, एक, दो, दो डबल क्रोशेट, एक चेन और दो डबल क्रोशेट, ये बना लिए यहाँ पे मैंने इस तरह से। ठीक है जी। अब इसको यहाँ पे जोड़ दूँगी मैं सिंगल क्रोशेट से। अब देखिए, अब देखिए यहाँ से इसको एक, दो, तीन, चार, चार ये डबल क्रोशेट हो गए। और जो हमारा सेंटर है उसमें से वैसे ही हमने शुरुआत कर लेनी है जैसे हमने यहाँ से की थी। तो ये देखिए जी, यहाँ से कैसे करेंगे, ये हमारा आ गया बल लेके और तीन डबल क्रोशेट, एक चेन, तीन डबल क्रोशेट, एक, दो, तीन, तीन डबल क्रोशेट, एक चेन और तीन डबल क्रोशेट, एक, दो, दो और तीन, तीन डबल क्रोशेट हो गए। बल लिया, यहाँ से फिर से वैसे ही बनाना शुरू कर देना है डबल क्रोशेट। यहाँ से हमने सिंगल क्रोशेट से जोड़ना है और फिर इसमें से दो डबल क्रोशेट, एक चेन, दो डबल क्रोशेट, इसी तरह से कंप्लीट करेंगे जैसे यहाँ पे है। अब मैं फिर आपको यहाँ पे आके फिर आगे दिखाती हूँ। ये देखिए, मैं बनाते हुए यहाँ पे आ गई हूँ इसमें, और यहाँ से ये एक चेन और दो डबल क्रोशेट, ये इस तरह से।
बस इसमें रिपीट होना है जब तक हमारी ये वाली बारह लाइनें कंप्लीट नहीं होती। जितना हमने इतना पोर्शन बनाया उतना ही हमने ऊपर बनाना है। तो ये देखिए यहाँ से इसको इस तरह से ये जोड़ दिया हमने और अब फिर से बल लेना है और यहाँ से हमने दो डबल क्रोशेट, एक, दो, दो डबल क्रोशेट, एक चेन और फिर दो डबल क्रोशेट लेने, एक और एक ये दूसरा। आप देखिए जी यहाँ पे थोड़ा सा चेंज होगा, जैसे कि हम अलग रो, नई रो शुरू कर रहे हैं तो इसमें जो ये जो धागा है हमारा इसको हमने यहाँ पे लेके आना है। देखिए ये इसमें यहाँ पे लेके आएंगे, इसको यहाँ पे हमने इससे स्लिप स्टिच करना है। ठीक है जी, हमने ये जो हमारा एक चेन वाला स्पेस है यहाँ पे दो डबल क्रोशेट, एक चेन, दो डबल क्रोशेट यहाँ पे लेके आना है। तो ये मैंने स्लिप स्टिच किया एक, और इसमें से आगे फिर से एक स्लिप स्टिच। देखिए इस तरह से आप बस अपना वही रिपीट है, जो हमारा फर्स्ट रो था वही रिपीट होएगा। एक, एक, दो, तीन, तीन चेन बल लिया और एक डबल क्रोशेट। अब फिर से एक, नहीं सॉरी, ये देखिए यहाँ से तीन chain as a double crochet और एक चेन हमने आ, ये स्पेस के लिए ली, बल लिया, यहाँ से फिर से हमने रिपीट डबल क्रोशेट। अब फिर से एक, दो, तीन, चार, चार चेन ले ली, बल लिया और यहाँ से हमने फिर से एक डबल क्रोशेट, एक चेन और एक ये डबल क्रोशेट। अच्छा जी, ये जो हमारा रिपीट है ये हमारा यहाँ से इसी तरह से चलेगा। यहाँ पे आके हमने ये सारे डबल क्रोशेट ऐसे ही बुन लेने, जैसे हमने नीचे से ये बुने थे वैसे ही यहाँ से बुन लेने। और उसके बाद जब यहाँ पे आएंगे तो हमने वैसे ही तीन डबल क्रोशेट, एक चेन, तीन डबल क्रोशेट ये करना है। इधर से हम सेम डिट्टो ऐसे ही करते जाएंगे। ये जो ऊपर वाला पोर्शन है ये यहाँ से, ये हमारा ऐसे शुरू हो गया जैसे ये यहाँ से ये था, यहाँ से था, और ये जो है ये हमारा नया बन रहा है। तो इसको ये हमने बारह लाइनें रिपीट की थी, ये वाली यहाँ से लेके यहाँ तक ये बारह रो है, ट्वेल्व रो है। तो इसी तरह से यहाँ से शुरुआत करके एक, दो, अब मैं इधर से बुनती आऊंगी तो ये तीसरी रो होएगी, इधर से जाऊंगी चौथी रो होएगी। इस तरह से इसमें हमने ऊपर बारह रो कंप्लीट करनी है। तो ये मैं आपको आगे कंप्लीट करके बारह रो फिर दिखाती हूँ कि कैसा दिखाई दे रहा है। हाँ जी, ये देखिए ये मैंने कंप्लीट कर लिया। मैंने आपको यहाँ से बताया था कि ये आगे मैं इसी तरह से इधर से उधर, उधर से इधर, इधर से उधर, इस तरह से बुनते हुए मैंने देखिए इसकी बारह रो कंप्लीट कर ली है। बारह ही ये हमने यहाँ से यहाँ तक की थी, अब बारह ही मैंने यहाँ से लेके यहाँ तक कंप्लीट की और साथ में ही मैंने आपको बनाना बताया था। तो आप देखिए इसमें जो है वो मैं बनाते हुए इसको यहाँ पे आ गई। ये देखिए इसमें भी ये जैसे आपने देखा होगा दो रो से ये एक बना है तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, ये भी बारह है, ये बारह हमारे। ठीक है जी, आप देखिए हमने आगे बनाना है। आगे हमने इसको यहाँ से ये देखिए, जैसे कि हमारा ये था, ये जो बना हुआ था पोर्शन, जब हमने ये बनाया, इसके ऊपर हमने यहाँ पहुँच के ये शुरू किया था, ये वाला पॉइंट। और अब देखिए यहाँ पे हमने ये बनाया, तो ये जो चीज़ है, ये जो बना हुआ है हमारा इतना पोर्शन, ये हमारा यहाँ पे बनेगा। तो अब हमने धागे को बिना यहाँ पे लेके आना है और यहाँ से हमने एज it is ये वाली रो शुरू करनी है। ये देखिए इधर से इस तरह दिखाई दे रहा है और ये ऐसे। चलिए जी शुरू करते हैं। अब हम देखिए यहाँ से हमने कैसे करना है इसको, ये हम जैसे यहाँ पे हम बनाते हुए आगे इसको धागे को थोड़ा सा इसको नीचे करते हैं कैमरे को। चलिए जी, आप देखिए हम इसके यहाँ पे हैं, यहाँ से हमने इसको घूम जाना है, यहाँ से इधर इस तरह से। और ये हम एक सिंपल सिंगल क्रोशेट लेंगे और उसके बाद हमने इसको यहाँ से स्लिप स्टिच करना है। इसमें सिंपल स्लिप स्टिच यहाँ से भी, ये मैं स्लिप स्टिच इसलिए लेके जा रही हूँ इधर कि धागा तोड़ना नहीं चाहती मैं, नहीं तो आप यहाँ से धागा ख़त्म करके नए सिरे से यहाँ धागा लगा के शुरू कर सकते हैं। तो मैं इनका धागा तोड़ना क्या है, इसको स्लिप स्टिच से इधर लेके चल जाते हैं। ये देखिए इस तरह से। अच्छा, स्लिप स्टिच करने से कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि स्लिप स्टिच ये इस तरह सिंपल होता है, कुछ ऐसा है नहीं कि इसमें कुछ अलग से होगा। तो ये देखिए ऐसे धागा तोड़ के भी करेंगे वो भी एक ही बात रहेगी और इसी तरह से भी करेंगे तो भी एक ही बात रहेगी। बस मेन ये है, जैसे हम ये ऐसे करते हैं कि जैसे हमने यहाँ से धागे को इधर सेंटर में लाना है तो हम स्लिप स्टिच करते हैं। अब हमने धागे को यहाँ से ये वाला पोर्शन हमने ऊपर से बुनना नहीं है, इसलिए हम स्लिप स्टिच से धागे को यहाँ ला रहे हैं। तो मैं ये धागा यहाँ पे ला के आपको फिर दिखाती हूँ। ये देखिए ये यहाँ पे है हमारा। तो अब मैं इस धागे को यहाँ पे लेके आऊँगी। वैसे तो हम यहाँ से स्लिप स्टिच करते हुए भी ले जा सकते हैं, लेकिन वो बहुत लंबा हो जाएगा। तो मैं यहाँ पे ये धागे को इधर तोड़ दूंगी, काट देते हैं धागे को, और ये धागा हम यहाँ से इसमें दोबारा शुरू करेंगे।
ये ये यहाँ से। अब यहाँ से हमने फिर देखिए ये शुरुआत हमने यहाँ से की है। अब यहाँ से हमने इसमें ऊपर से ले लेंगे इसको और यहाँ से हमने इसमें तीन चेन ले लेनी है, एक दो तीन, तीन chain as a double crochet count करते हुए। वही सेम है जो हमने यहाँ पे किया था। देखिए ये बनाया था हमने, वही हमने चीज़ यहाँ पे बनानी है। तीन chain as a double crochet और एक चेन एज अ स्पेस बल लेंगे और यहाँ से फिर से हमने डबल क्रोशेट कर देना है। अब हमने एक दो तीन चार, चार चेन ली। अच्छा ये जो धागा है इसको हम बीच में यहाँ पे ख़त्म कर लेंगे और यह साथ लेते हुए चलेंगे। चलिए पहले ये धागा ही ख़त्म करते हैं। इसको हम इस तरह से सेंटर सेंटर में ले जाते हुए यहाँ से, ताकि ये दिखाई ना दे, इस तरह से कंप्लीट अंदर कर लेंगे। चलिए ये थोड़ा सा है तो इसको उसमें आ जाएगा ये। अब ये यहाँ से हमने एक दो तीन चार पाँच, पाँच और एक ये छठा, छठे में जाके हमने चार चेन लेने के बाद एक दो तीन चार पाँच छः, छठे में हमने बल लेके और ये डबल क्रोशेट इस तरह से, और एक चेन और फिर हमने डबल क्रोशेट इस तरह करना है। ठीक है जी, इसे हम बाद में ऊपर ले लेंगे। चलिए अब फिर से एक दो तीन चार, चार चेन ली। यहाँ से फिर एक दो तीन चार पाँच छः, छठे में हमने डबल क्रोशेट, एक चेन और डबल क्रोशेट इस तरह से वी स्टिच बनाया। फिर से हमने एक दो तीन चार, चार चेन बल लेके और यहाँ से एक दो तीन चार पाँच छः, ये छठा है, इसमें से हमने एक डबल क्रोशेट, एक चेन और एक डबल क्रोशेट, फिर से तीन चार, चार चेन बल लेके और एक दो तीन चार पाँच छः इस तरह से। ठीक है जी, ये देखिए ये हमारे यहाँ पे बने थे एक दो तीन चार पाँच और ये यहाँ पाँच हमारे बने थे, तो यहाँ भी हमारे एक दो तीन चार पाँच।
तो आइए इसे शुरू करते हैं। यहाँ से हमने ये धागा तोड़ दिया इसका। अब हमने उसी साइड में, जैसे यहाँ से बुनते हुए हम आए, यहाँ पे हमने धागा तोड़ा और हमने ये इस साइड में, उल्टी साइड है, ये रॉन्ग साइड है, यहाँ से हमने इसमें ये धागा लगा लेना है। देखिए यहाँ से ये हमारा एकदम से पहला डबल क्रोशेट है, देखिए ये वाले पोर्शन में, और यहाँ से हमने इसमें इस तरह से धागा लगा लिया, ये यहाँ से घुमा लिया इसको। अब हमने यहाँ से एक दो तीन, तीन chain as a double crochet count करना है, ठीक है जी। और एक हमने एज अ स्पेस लेना है। टोटल हो गया हमारे पास चार डबल क्रोशेट, सॉरी चार चेन। और अब हमने बल लेके यहाँ से इसको इस तरह से एक डबल क्रोशेट कर देना है, ठीक है जी। ये हमारा वी स्टिच हो रहा है। देखिए वही चीज़ है जो हमने यहाँ से शुरू की थी, वही हम यहाँ से शुरू कर रहे हैं। ये वी स्टिच बनाया था हमने, एक डबल क्रोशेट एक चेन एक डबल क्रोशेट, और सेम यहाँ पे। अब आगे हमने जो स्पेस यहाँ पे छोड़ा था ये आ, सात डबल क्रोशेट, सॉरी एक दो तीन चार पाँच छः, छः डबल क्रोशेट का, तो वही चेन स्पेस हम यहाँ पे छोड़ेंगे। तो देखते हैं, इसको हम धागे को बाद में ख़त्म कर देंगे अंदर ही अंदर। तो अब हम चार चेन लेंगे, एक दो तीन चार, बल लेंगे और यहाँ से हमने काउंट करना है एक दो तीन चार पाँच छः, और ये हमारा सातवां डबल क्रोशेट इसमें से कर लेना है, सातवें चेन स्पेस में से इस तरह से, ठीक है जी। अब हमने एक चेन और एक डबल क्रोशेट इस तरह, ये देखिए ये हमारा ऐसे आएगा। अब आगे फिर से वही रिपीट करेंगे, एक दो तीन चार, चार चेन। अब फिर से एक, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सातवें में हमने इस तरह से डबल क्रोशेट, फिर एक चेन और फिर हमारा डबल क्रोशेट। अब हमने फिर से एक दो तीन चार, चार चेन बल लिया, यहाँ से काउंट करेंगे एक दो तीन चार पाँच छः सात, सातवें में हमने ये इस तरह से डबल क्रोशेट वी स्टिच है ये, आपको मालूम ही होगा। देखिए ऐसे एक डबल क्रोशेट एक चेन एक डबल क्रोशेट। तो अब एक दो तीन चार, चार चेन बल लेना है और हमने यहाँ से एक दो तीन चार पाँच छः सात, सातवें में हमने डबल क्रोशेट, एक चेन और डबल क्रोशेट।
अब देखिए फिर से हमने एक, दो, तीन, चार चार चेन ली, बल लिया। अब यहाँ से देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ आठ बन रहे हैं हमारे ये सेंटर वाले के, तो ये हम आठवें में ले लेंगे, एक ज़्यादा ले लेंगे क्योंकि वो हमारा यहाँ पे एक एक्स्ट्रा बढ़ गया था। यहाँ पे हमने चार डबल क्रोशेट लिए थे तो वो वाला है ये, तो कोई बात नहीं, हम इसको भी इसी तरह एडजस्ट कर लेंगे इसमें। तो ये हमने यहाँ पे एक डबल क्रोशेट ले लिया इस तरह से। ये देखिए ये हमारे पास बने थे एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच बने और ये भी एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच बन गए। तो अब हमने ये तीसरा शुरू करना है पोर्शन, एक, दो, और ये हमारा यहाँ से अब तीसरा शुरू हो जाएगा। देखिए ये हमारे पास एक चेन का स्पेस है, ये हमने एक डबल क्रोशेट इधर ले लिया जो हमारा बना था। तो अब यहाँ से हमने इसमें तीन डबल क्रोशेट लेंगे, एक, दो और तीन, तीन डबल क्रोशेट, एक चेन और तीन डबल क्रोशेट, एक, दो और तीन, तीन डबल क्रोशेट हो गए। अब देखिए ये जो हमने यहाँ पे लिया था एक एक्स्ट्रा था इसमें डबल क्रोशेट, तो वो जो आठवां डबल क्रोशेट था वो हमारा इस साइड में भी एक्स्ट्रा होगा, तो उसमें भी हमने इसी तरह से यहाँ किनारे पे एक डबल क्रोशेट बना लेना है इसको इस तरह से। ठीक है जी। अब हम चार चेन लेंगे, एक, दो, तीन, चार। अच्छा अब देखिए हमने यहाँ पे ये आठ डबल क्रोशेट का स्पेस छोड़ा था, तो हमने इस साइड में भी आठ का छोड़ना है। यदि हम यहाँ से सात छोड़ते जाएंगे तो यहाँ पे आके ये सिमेट्री सही नहीं बैठेगी, क्योंकि इधर हम सात छोड़ रहे हैं इस साइड में और इधर आठ छोड़ेंगे। इससे अच्छा जहाँ पे हमने यहाँ पे आठ छोड़े हैं डबल क्रोशेट, तो इधर भी हम आठ डबल क्रोशेट छोड़ेंगे, बाकी आगे सात सात छोड़ते जाएंगे। तो बल लेंगे और यहाँ से देखें एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, आठवां ये बैठा हमारा, बल लेके यहाँ से वी स्टिच बनाएंगे इसको, एक चेन और फिर एक डबल क्रोशेट। बस जी। अब हमारा सेम है, एक, दो, तीन, चार, चार चेन, यहाँ से एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सातवें में ये यहाँ से फिर से हमारा वी स्टिच बन गया। तो अब इसको इसी तरह से सात डबल क्रोशेट बनाते हुए यहाँ पे आके मैं आपको फिर दिखाती हूँ। ये देखिए ये हमारा यहाँ से वी स्टिच बन गया और ये मैं यहाँ से बनाती हुई आई थी। इधर भी देखिए हमारे पास एक, दो, तीन, चार, पाँच, एक, दो, तीन, चार, पाँच, सेम ऐसे है जैसे यहाँ पे है और इधर है। अब जो पोर्शन हमने यहाँ पे बनाया वही हमने ये वाला जो पोर्शन है हमारा, ये हमारा यहाँ पे आगे बनेगा और ये हमारा इससे ऊपर, और वैसे ही रिपीट होता जाएगा। आप इसे जितना चाहें उतना बड़ा बना सकते हैं। वही तरीका, एक चेन लें और यहाँ से इसको स्लिप स्टिच से अंदर लेके आए इसके अंदर। और अब यहाँ से हमने एक, दो, तीन, तीन चेन, डबल क्रोशेट, फिर एक चेन और दो डबल क्रोशेट, एक, दो। अब, अब हमने बिना कोई चेन लिए यहाँ से इसको जोड़ देना है। ये देखिए ऐसे वही जैसे पहले था, बल लेके फिर से यहाँ पे दो डबल क्रोशेट, एक चेन, दो डबल क्रोशेट, दो डबल क्रोशेट, एक चेन, दो डबल क्रोशेट। अब यहाँ से इसे इस तरह बस जी इसे रिपीट करते जाएंगे इसको, और हम इसे फिर से इसकी इसी तरह से ऊपर बनाते हुए बारह रो कंप्लीट करेंगे। उसके बाद हम इसे जितने बड़ा बनाना चाहते हैं उतना बड़ा बनाएंगे। जैसे मैंने ये इसमें मैं ये एक, दो, तीसरा मैंने शुरू कर लिया है और इसके बाद एक और चौथा बनाऊंगी, चार बना के, और उसके बाद मैं आपको इसकी किंगरी करना बताऊंगी। ये देखो जी, ये हमारा बनके इस तरह से तैयार हो गया। ये देखिए ऐसे, और ये इस तरह दिखाई दे रहा है। और मैंने इसको यहाँ से कंप्लीट कर दिया इस साइड से, और ये देखिए ये इधर से इस तरह इसका मैंने धागा तोड़ दिया। अब मैं इसको हमने इसकी इस साइड में और इसके यहाँ से इधर इन इस साइड में हमने इसकी, अ, किंगरी करनी है दोनों तरफ। और किंगरी करना बताती हूँ मैं आपको इसके। ये देखिए अब हमने इसकी किंगरी करनी है। ये यहाँ से ये कंप्लीट हो गया। यहाँ पे मैंने इसका धागा तोड़ दिया जैसे कि मैंने आपको बताया। अब मैंने यहाँ पे इसमें देखिए इस तरह से ले लिया धागा, और इसमें मैं ये वाले इसको ऊपर से ले लूँगी यहाँ से, और यहाँ से हमने इसमें अब एक, दो और तीन, तीन chain as a double crochet और एक chain as a space use करेंगे। तो ये बल लेके फिर से हमने इसमें यहीं से वी स्टिच बनाना है इस तरह से, ठीक है जी। अब हम इसमें क्या करेंगे, चार चेन लेंगे। हमने बिल्कुल डिट्टो इस टाइप का एक बनाना है जैसे कि हमने यहाँ बनाया हुआ है। तो हमने इसमें एक, दो, तीन, चार, चार चेन ली, बल लिया, और यहाँ से हमने एक, दो, तीन, चार, चार छोड़ देने और पांचवें में हमने इस तरह से डबल क्रोशेट कर लेना है। एक डबल क्रोशेट, एक चेन और एक डबल क्रोशेट इस तरह से कर लेना है। और आगे फिर हमने एक, दो, तीन, चार, चार चेन बल लेके यहाँ से फिर इसी तरह से रिपीट करते हुए हमने यहाँ तक आना है। तो मैं ये रिपीट करके आपको यहाँ आके फिर आगे दिखाती हूँ। ये देखिए यहाँ से मैंने आपको बताया था टू डबल क्रोशेट बनाने, जैसे एक डबल क्रोशेट, एक चेन, एक डबल क्रोशेट इस तरह से। और फिर हमने ये सेंटर वाली चार चेन का स्पेस लिया, यहाँ से भी इसी तरह हुआ, ये देखिए। और यहाँ पे मैं इधर आ गई हूँ, चार चेन, एक डबल क्रोशेट, एक चेन, एक डबल क्रोशेट, चेन, सेम उसी चेन स्पेस में से। अब हम घूम गए यहाँ से और हमने ये इस वाले धागे को अपना ये सेंटर में लेके आए इस तरह से, और यहाँ से हमने एक, दो, तीन, तीन चेन ली, बल लेके इसमें हमने वही रिपीट करना है अपना, एक डबल क्रोशेट, एक चेन और इसी चेन स्पेस में से दो डबल क्रोशेट, एक, दो। यानी कि कहने का मेरा मतलब है कि जो हमने ये चीज़ बनाई है ये हमने यहाँ बनानी है। तो अब हमने इसको इस तरह से कर देना है, भर लेके फिर से इसमें से एक, दो, दो डबल क्रोशेट, एक चेन, दो डबल क्रोशेट, एक और एक ये दूसरा, इस तरह से। अब देखिए ये जो चेन स्पेस है इसमें से हमने सिंपल इस तरह से लेना और ये सिंगल क्रोशेट से इसको जोड़ देना है। ये देखिए ये इस तरह से आ गया। तो ये पूरा हमने इधर इसी तरह से रिपीट करना है, ये सारा यहाँ तक लेके आएंगे और धागे को ख़त्म करेंगे। इसी तरह से हमने इसमें ये यहाँ से करना है। ये देखिए इधर से हम ये यहाँ से इसमें इसी तरह से बनाएंगे जैसे हमने इधर से बनाया वैसे ही हम इसमें यहाँ से लेके आएंगे और ये यहाँ ख़त्म करेंगे। तो मैं ये किंगरी बना के आपको बाहर की और फिर आपको दिखाती हूँ कि दोनों साइड से, इधर से और इस साइड से कैसा दिखाई देता है। ये देखिए इस साइड में मैंने इस तरह से ये किंगरी कंप्लीट कर ली। अब मैं आपको इसके इस साइड में किंगरी करनी बताऊंगी। इसमें भी हमने ऐसे ही किंगरी करनी है, इधर से लेंगे, ये देखिए ऐसे, और ये हमारा दूसरी साइड आ जाएगी जो हमने हमारी शुरुआत की थी जब हमने जब हमने यहाँ से, और इसमें हमने इसी तरह से लेना है। देखिए यहाँ से एक, दो, तीन, तीन chain as a double crochet, और इस धागे को हम साथ साथ ऊपर ले चलते हैं और एक chain as a space use करेंगे। और अब हमने बल लेना है और यहाँ से हम इसको इसको छोड़ देंगे। इसको जब वापसी में आएंगे तो उसमें कर देंगे एडजस्ट इसको ऊपर, जब हम दो डबल क्रोशेट एक चेन बनाएंगे। तो ये इस तरह से हो गया। आप देखिए हमने एक, दो, तीन, चार, चार चेन लेनी है, बल लेना है। और अब यहाँ से हम देखें, यहाँ से हमारा ये इधर एक डबल क्रोशेट इस तरह से और एक चेन और एक डबल क्रोशेट इस तरह। ये हमने एक जो रो वाला है वो पूरा छोड़ा है, तो यहाँ से हम फिर से एक, दो, तीन, चार, चार चेन लेंगे बल लेके, और यहाँ से हमने इसमें से एक डबल क्रोशेट, एक चेन और एक डबल क्रोशेट, इस तरह से दो तीन चार, चार चेन इसको छोड़ेंगे और इसमें से एक डबल क्रोशेट, एक चेन और एक डबल क्रोशेट। पूरा हम इसी तरह से रिपीट करेंगे। धागा खोलते हैं थोड़ा, ये देखिए यहाँ से एक दो तीन चार, चार चेन बल लेके इसको छोड़ा, इसमें से एक डबल क्रोशेट, एक चेन और एक डबल क्रोशेट, फिर से एक दो तीन चार, चार चेन बल लेके इसको छोड़ा हमने यहाँ से और इसमें से हमने डबल क्रोशेट, एक डबल क्रोशेट, एक चेन और एक डबल क्रोशेट। अब हमने फिर से एक दो तीन चार, चार चेन बल लेके और ये जो हमारा चेन स्पेस था देखिए ये वाला, यहाँ से हमने इसमें एक डबल क्रोशेट, एक चेन और एक डबल क्रोशेट इस तरह से ले लेंगे। अब घूम जाएंगे हम यहाँ से, ये देखिए ये इस तरह दिखाई दे रहा है। अब घूम गए हम यहाँ से भी यहाँ तक ऐसे ही रिपीट करेंगे और फिर मैं आपको आगे बताती हूँ। ये देखिए ये हमारा इस तरह से आ गया। अब हमने यहाँ पे इस तरह भी स्टिच कर लिया अपना। अब हम घूम गए यहाँ से और यहाँ से हमने इसमें लेके आए देखिए स्लिप स्टिच से, और यहाँ से हमने इसमें एक दो तीन, तीन चेन बल लेके एक डबल क्रोशेट, एक चेन और दो डबल क्रोशेट, एक और एक ही दूसरा, यहाँ से इस तरह किया। अब हमने यहाँ से इसको सिंगल क्रोशेट से जोड़ा इस तरह से। अब आगे हमने फिर से वैसे ही दो डबल क्रोशेट, एक चेन, दो डबल क्रोशेट, इस तरह से रिपीट करते हुए हमने ये पूरा कंप्लीट कर देना है। यहाँ से ये देखिए इधर से कंप्लीट करते हुए हम यहाँ पे आ जाएंगे। तो मैं ये कंप्लीट करके आपको फिर दिखाती हूँ। ये देखो जी ये हमारा यहाँ से कंप्लीट हो गया, ये इस तरह से दिखाई दे रहा है और ये इधर से इस तरह बड़ा है, कैमरे में आ नहीं रहा। आ, ये देखिए जैसे इसके यहाँ पे ये निकले हुए, इसे हम कैंची से काट देंगे और ये हमारा इस तरह से दिखाई देगा। ये धागा बड़ा हुआ है, इसको हमने जैसे ये ख़त्म किया था यहाँ पे, तो सुई में लेके धागा इस तरह से और इसे हमने यहाँ से इसको ख़त्म कर देना है। देखिए इस तरह लेते हुए चलेंगे।
ये देखिए ऐसे, और यहाँ से इसको ख़त्म कर देंगे। ये हमारा इस तरह से crochet table mat जो है वो तैयार हो जाएगा। ये देखिए, उम्मीद है आपको ये पसंद आएगा और अच्छा लगता है, बनाने में आसान लगता है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और इस वीडियो को लाइक कीजिए। इसी तरह की और बढ़िया बढ़िया crochet thalposh देखने के लिए। तो मिलते हैं जी अगले वीडियो में। धन्यवाद।